88 और 90 का दौर अगर आपको याद होगा, तो एक अदाकारा हर दूसरी फिल्म में आपको हनसाती नजर आही जाती थी। वह गुड़ी मारुती के नाम से हिंदी सिनेमा में मशहूर हुआ करती थी। मगर क्या आपको पता है इस प्रसिद्ध कॉमेडियन ने कैसे खुद ही अपना सुपर हिट करियर डुबो लिया था। मगर ज्यादातर लोगों को तो उनका असली नाम ही नहीं पता होगा। गुड़ी का असली नाम ताहिरा परब है। अब यकीनन आप सोच रहे होंगे कि ताहिरा आखिर गुड़ी मारुती कैसे बन गई। यह किस्सा भी आपको सुनाएंगे। पहले बताते हैं कि वो बॉलिवुड में कैसे पहुँची। 4 अप्रेल 1961 को मुंबई में पैदा हुई थी ताहिरा यानि गुड़ी। उनको सिनेमा में पहुचने में दिक्कत नहीं हुई क्योंकि उनके पिता खुद भी एक मशहूर हास्य अभिनेता और निर्देशक हुआ करते थे। उनका नाम मारुती राव परब था। वो पुराने जमाने की कई फिल्मों में नजर आये थे। जैसे 1955 में दरबार रियासत, 1956 में दशहरा या 1965 में हम सब उस्ताद हैं या फिर 1971 में कहीं और कहीं पार। जैसी फिल्मों में उन्होंने कनीज फातिमा से शादी की थी। वो भी एक जमाने में अभिनेत्री थी और अदाकारा कमाल के नाम से अभिनय किया करती थी। दोनों के चार बच्चे हुए तीन लड़कियां हिना, गुड़ी और परवीन है। वहीं एक भाई था जिसका नाम दारा मुनवर अली रखा गया। वैसे कम ही लोगों को पता होगा कि बच्चपन से ही फिल्मी माहौल में पली बढ़ी गुड़ी अभिनेत्री नहीं, एयर होस्टेस बनने का सपना देखा करती थी। मगर यह पूरा नहो सका, क्योंकि उनका शरीर बच्चपन से ही मोटापे का शिकार हो गया था। गुड़ी को पता था कि उनका यह सपना तो पूरा नहीं हो सकेगा। इसी बीच उनको अभिनय का शौक लग गया। अपने पिता को ही एक्टिंग करते देखती तो खुद भी सिनेमा में आने के सपने देखने लगी। वह दस साल की रही होंगी। एक दिन पिता से अभिनय की ख्वाहिश जताई तो पिता ने फौरण हां कर दी। शुरू से ही गोल मटोल गुड़ी को फिल्म मिलते भी देर नहीं लगी। उन दिनों एक फिल्म बन रही थी, जान हाजिर है। उसमें एक गोल मटोल बाल कलाकार की जरूरत थी। गुड़ी उन दिनों कक्षा चोह में थी। और इस रोल के लिए फिट बैठ गई और उनको काम मिल गया। इसी फिल्म से पहली बार उन्होंने सिनेमा में कदम रख द इस फिल्म में हिरोईन की सबसे खास सहेली का दमदार किरदार था, जिसके लिए किसी अदाकारा की तलाश थी। गुड़ी को यह बात पता लगी, तो वो विजय से मिलने पहुची। उनको यह किरदार फौरन मिल गया। फिल्म में उन्होंने शोभा नाम की लड़की का र गया, तो परिवार भी संकट में आ गया। शौकिया फिल्मों में आई गुड़ी के लिए तो अभिनाय करना अब मजबूरी बन गया। परिवार को चलाने के लिए उन्होंने फिल्मों में काम करना जारी रखा। इसी बीच एक बार उनकी मुलाकात मशहूर डायरेक्टर म पदलना पड़ेगा। ताहिरा को घर में सब गुड़ी-गुड़ी कहा करते थे। ऐसे में उन्होंने अपना नाम ताहिरा की जगह गुड़ी कर लिया और अपने पिता की याद में सरनेम उनका ही नाम मारूती लगा लिया। इस तरह से हिंदी सिनेमा को महान अदाकारा ग उफर नहीं किया। लेकिन छोटे से छोटे रोल में भी गुड़ी कमाल करती रही। नब्बे का दौर तो मानो इन्ही कॉमेडियन का हो चला था। डायरेक्टर उनके मोटापे को देखते हुए ही फिल्मों में उनके रोल रखा करते थे। गुड़ी मारूती ने छोटे सर शोला और शबनम, दुलारा शीशा, एक के बाद एक का प्यार, प्यार कसम, दूले राजा, मा, जैसी करनी वैसी भरनी, बंदिश, इजददार, चमतकार, पाप का अंत, मिस्टर एंड मिसेज खिलाडी, वक्त हमारा है, राजा जी, बीवी नमबर वन, दो आखें, बारा हा सनम तेरी कसम, लव सेक्स, आंखें, खिलाडी, नरसिम्ह, बेजुबान दिल ने फिर याद किया, और इंसानियत के देवता जैसी हिट फिल्मों में काम किया, एक समय तो ऐसा आया कि वो सबसे ज्यादा फीस लेने वाले हास्य कलाकारों की लिस्ट में आ गई थी, उनकी सफ साल 1997 की बात है, मुंबई के माफिया छोटा शकील गैंग ने उनके फ्लैट में घुसकर ही उनके भाई का मर्डर कर दिया था, अपने भाई की मौत के गम को दिल में लेकर भी वो लोगों को हसाती रही, उनका करियर पीक पर चल रहा था, हर दूसरी फिल्म में वो दिखाई दे जाया करती थी, मगर दोस्तों, एक कहावत है, अपने पैरों पर कुलहाडी मारना, गुड़ी मारुती ने भी एक ऐसा फैसला ले लिया, जिसने उनके सातवें आसमान पर चल रहे करियर को बरबाद कर दिया, गुड़ी मारुती ने अशोक नाम के बिजनेसमैन से शाद आने वाले तक हैरान हो गए थे, करीब 10 साल तक वो फिल्मी दुनिया से गायब रही, फिर अचानक 10 साल बाद उन्होंने दोबारा बॉलिवुड का रुख करने का फैसला किया, मगर उनका कड़वे सच से सामना हुआ, लोग उनको भुला चुके थे, उन्होंने बहुत पूशिश की, मगर फिल्म मेकर्ज ने भी उनसे किनारा कर लिया, वीडियो को लाइक करें